तो आप सबका स्वागत है solo leveling के एक और नए एपिसोड में। और आज हम बात करने वाले हैं solo leveling के सीजन टू के एपिसोड 11 के बारे में। और हमने पहले के एपिसोड में ये देखा था कि संग भी स्ट्राइक स्क्वाड के साथ डंजन के अंदर चले जाता है, लेकिन अचानक से स्ट्राइक स्क्वाड के ऊपर हाई ऑर्क अटैक कर देते हैं और एक और एक मेज को मारने वाला होता है, लेकिन संग अपनी कैमोफ्लेज की बिल्ट का यूज करके उसे बचा लेता है। और दूसरी साइड स्ट्राइक स्क्वाड का लीडर इन ऑर्क को मारने की कोशिश कर रहा होता है और स्ट्राइक स्क्वाड का लीडर ये कहता है कि किसी रीजन की वजह से ये बैटल बहुत ज्यादा ईजी हो गई है। और दूसरे हंटर भी उन ऑर्क को मारने लगते हैं और यहाँ संग अपनी कैमोफ्लेज की एबिलिटी से इन ऑर्क को कमजोर कर देता है। और यहाँ संग ये भी कहता है कि मैंने ये कोशिश की है कि ये लोग मुझे कैच न कर पाए, लेकिन देखने से ऐसा लग रहा है कि कुछ लोगों ने नोटिस कर लिया है। और वो ऑर्क संग के ऊपर अटैक करने ही वाला होता है, लेकिन संग डायरेक्ट जाकर उस ऑर्क के गर्दन में अपने डेगर को फंसा देता है और इस ऑर्क के पीछे से एक हंटर आके उस ऑर्क को पंच करती है, जिससे ये ऑर्क मर जाता है। और वो हंटर ये कहती है कि मैंने उनमें से एक को मार दिया और संग ये कहता है कि थोड़ा बहुत ब्लड मेरे हाथों में लग गया है। और संग किनू और बाकी सब हंटर लाइट मेंबर है हंटर गिल्ड के और ये बेस्ट गिल्ड है इस कंट्री का। और ऐसा नहीं है कि मैं इन लोगों में भरोसा नहीं करता, लेकिन इन हाई ऑर्क को हल्के में नहीं ले सकते। और इन लोगों ने ऑलमोस्ट एक हीलर को मार दिया था। और संग ये भी कहता है कि मैं अपने सामने किसी को मरने नहीं दे सकता। और यहाँ संग की level-up हो जाती है। और यहाँ संग ये कहता है कि देखने से ऐसा लग रहा है कि मैं अपनी पार्टी की मदद करके level-up कर सकता हूँ और ये चीज मुझे पहले पता नहीं थी और मैं इन सबको मार दूंगा तो मैं एक और level-up कर जाऊंगा। लेकिन इस डंजन के परमिट को हंटर गिल्ड ने खरीदा है और इन लोगों ने इसके लिए बहुत ज्यादा पैसे भी लगाए होंगे, इसलिए मुझे इसमें पड़ना नहीं चाहिए और जो मैंने अभी किया है वो इतना काफी है। और यहाँ दूसरे साइड हंटर को ये बिलीव नहीं हो रहा होता कि वो जीत गए हैं और इस जगह के जितनी भी आए और थे वो सब मार चुके थे। और एक हंटर ये कहता है कि ये चमत्कार है कि इस जगह में कोई मारा नहीं, लेकिन यहाँ एक मेज संग को नोटिस कर लेती है और वो मेज मनी मनी ये कहती है कि इस पोर्टल को लगता है कि हम सब फूल हैं और मैं मैजिक कास्टर हूँ, इसलिए मैंने ये नोटिस किया है कि इसने कैमोफ्लेज एबिलिटी का यूज किया है। और एक हीलर आके स्ट्राइक स्क्वाड के लीडर को ये बताती है कि जिस ऑर्क से मैं थोड़ी देर पहले फाइट कर रही थी वो हवा में उड़ के मर गया। और यहाँ स्ट्राइक स्क्वाड का लीडर ये कहता है कि तुम ये कह रहे हो कि उसके ऊपर किसी ने सीक्रेटली स्पेल कास्ट किया है। और वो हीलर कहती है कि हाँ मैं यही बता रही हूँ। और स्ट्राइक स्क्वाड का लीडर गिन से पूछता है कि वो तुम थी, लेकिन यहाँ गिन ये बताती है कि मैंने नहीं किया और वैसे भी मैं एक और को कुछ सेकंड के लिए रोक सकती हूँ अपनी टेलीकिनेसिस का यूज करके, लेकिन उसमें भी परेशानी आती है। और वैसे भी हमारे पास ऐसा मेज नहीं है जो कर्स को कास्ट कर पाए और हमारे स्क्वाड में फायर टाइप मेज ही है और हमारे पास कोई भी असैसिन टाइप हंटर नहीं है। और यहाँ वो मेज आके ये कहती है कि ये सही बोल रही है, वो कोई बाहर वाला ही होगा। और वो मेज ये सोच रही होती है कि उसके पास कोई रीजन होगा जिसकी वजह से वो अपनी आइडेंटिटी को रिवील नहीं कर रहा है और अभी के लिए मुझे चुप रहना चाहिए। और एक और मेज कहता है कि अच्छा हुआ, और अगर मैं एक और बीस्ट को समन करता तो मेरा पूरा मना पूरी तरह से खत्म हो जाता।
और स्ट्राइक स्क्वाड का लीडर ये कहता है कि तुम लोग सही कह रहे हो। और अचानक से वो और फाइट के बीच में अजीब सा बर्ताव करने लगे थे। और ये अच्छी बात है कि हमने किसी को भी नहीं खोया है। लेकिन यहाँ एक हंटर कहता है कि क्या अभी भी हमें अंदर जाना चाहिए? और एक दूसरा हंटर ये कहता है कि मुझे ये लग रहा है कि ये डंजन बहुत ज्यादा खतरनाक है। और एक और हंटर लीडर को ये कहता है कि हम सबको ये बात पता चल चुकी है कि इस जगह में आए ऑर्क है और इसलिए हमें गिल्ड मास्टर और वाइस गिल्ड मास्टर को बुला लेना चाहिए। और हमने ऐसा नहीं किया तो हमारी जो स्ट्राइक स्क्वाड है वो बहुत ज्यादा खतरे में आ जाएगी। और वो हंटर ये भी कहता है कि क्या ख्याल है बाहर जाने का, और हम दो हीलर को रिक्रूट करके वापस भी आ सकते हैं। और किनू मैं ये जानता हूँ कि तुम बाहर नहीं जाना चाहते और ये तुम्हारी लीडर के रूप में फर्स्ट रेड है, लेकिन हमें बाहर जाना होगा। और यहाँ किनू मनी मनी ये कह रहा होता है कि अगर मैंने इस रेड को सक्सेसफुली कंप्लीट कर दिया तो मैं इस स्ट्राइक स्क्वाड का ऑफिशियल लीडर बन जाऊंगा और मुझे दूसरा चांस भी नहीं मिलने वाला है। और यहाँ संग ये सोचता है कि ये इसके लिए इजी डिसीजन नहीं होने वाला और सारे हंटर डंजन को क्लियर करना चाहते हैं। और यहाँ किनू मान जाता है बाहर जाने के लिए। और एक हंटर ये कहता है कि मैं बहुत ज्यादा डरा हुआ था कि तुम हम सबको अंदर जाने के लिए बोलोगे। और किनू उसे ये कहता है कि मैं इतना बड़ा इडियट नहीं हूँ। और इसके बाद सबको बाहर जाने लगते हैं। लेकिन इस जगह में सारे हंटर बहुत ज्यादा हैरान होते हैं कि एग्जिट में एक बैरियर है जिसकी वजह से ये लोग बाहर नहीं जा सकते। और एक मेज ये देख के ये बताती है कि एडवांस स्पेल का यूज करके इसे बैरियर को क्रिएट किया है। और किनू उस मेज से ये पूछता है कि क्या तुम इसे रिमूव कर सकती हो? और वो मेज ये बोलती है कि मुझे इनफ टाइम मिले तो मैं कर सकती हूँ। और वो मेज ये मनी मनी ये कहती है कि डंजन के अंदर इतना पावरफुल कोई है जिसने इस एडवांस स्पेल का यूज किया है। और ये अच्छी बात है कि हम यहाँ से बाहर जा रहे हैं और हम लोग इतने केपेबल नहीं है कि हम इस डंजन को क्लियर कर पाए। लेकिन यहाँ अचानक से इन सबको एक ओरा महसूस होता है और ये ओरा डंजन के बॉस का था। और ये सेंस करने के बाद सारे मेज मिलकर इस बैरियर को तोड़ने की कोशिश करते हैं। और यहाँ संग मनी मनी ये कहता है कि इस बैरियर का माना वेव इतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग है जिसकी वजह से जो हंटर माना वेव को सेंस नहीं कर पाता वो भी उसे सेंस कर लेगा। लेकिन क्यों अभी तक बाहर से किसी ने भी इसे नोटिस नहीं किया है? और क्या बॉस अपने प्रेजेंट को हाइड कर रहा है? और यहाँ अचानक से सारे मेजों के मुंह से खून निकलने लगता है और इन मेजों के ऊपर कर्स स्पेल का यूज हुआ है। और यहाँ एक हंटर जल्दी से कहता है कि इनके ऊपर डिवाइन स्पेल का यूज करो। और हमें यहाँ दिखाया जाता है कि किनू के सामने बहुत सारे monsters होते हैं और ये देख के किनू बहुत ज्यादा डर जाता है। और यहाँ एक हंटर ये कहता है कि हमारे स्ट्राइक स्क्वाड को ट्वेंटी हाई ऑर्क को डिफीट करने में बहुत ज्यादा मुश्किल हुई थी, लेकिन अब इस जगह में टोटल फिफ्टीन हाई ऑर्क है। और एक हाई ऑर्क किनू के सामने एकदम आ जाता है और वो हाई ऑर्क किनू को आंखों में घूर रहा होता है। और किनू अपनी टीम को ये कहता है कि पीछे हट जाओ और हम लोगों ने इस जगह में फाइट की तो हम सब लोग मारे जाएंगे। और किनू मनी मनी ये कहता है कि हमारे पास वाइस गिल्ड मास्टर या गिल्ड मास्टर होने चाहिए थी इस जगह में। लेकिन यहाँ वो ऑर्क बहुत तेजी से किनू के सामने चिल्लाता है और ये ऑर्क किनू को कुछ बोलता है लेकिन हमें कुछ समझ नहीं आता है। और बाकी सारे monsters भी यही बातों को बोल रहे होते हैं। लेकिन अचानक से एक ऑर्क इंसान की भाषा बोलने लगता है और वो ऑर्क ये कहता है कि इंसानों मेरी बात सुनो, मेरा नाम है करगन और मेरी विश ये है कि मैं तुम सबसे मिलना चाहता हूँ।
और बाकी हंटर ये देख के बहुत ज्यादा शौक थे कि और इंसान की भाषा बोल रहे हैं, लेकिन यहाँ एक मेज ये बताती है कि ये एक पपेट है और इसके जरिए कोई और बोल रहा है। और वो लड़की ये भी कहती है कि मैजिक बीस्ट इंसान से बात करना चाहते हैं और किनू मुझे ये मत बोलना कि तुम उसकी बात में भरोसा करते हो जो वो मैजिक बीस्ट बोल रहा है। और दूसरे हंटर भी ये कहते हैं कि किनू ये एक ट्रैप है और चलो इनसे फाइट करते हैं और जो होगा देखा जाएगा। और किनू उस बॉस से ये पूछता है कि तुमने केव के एग्जिट को ब्लॉक किया है, और वो और कहता है कि हाँ मैंने किया है और मैं ऑल माइटी सेमन हूँ और जो ह्यूमन स्ट्रेंथ है वो मेरे बैरियर को डिस्ट्रॉय नहीं कर सकती। और किनू उससे ये भी पूछता है कि तुमसे पावरफुल इस डंजन के अंदर दूसरा कोई मॉन्स्टर है, और इसमें डंजन का बॉस ये बोलता है कि किसकी इतनी हिम्मत है जो मेरे सामने खड़ा हो और ये तुम्हारी मर्जी है कि तुम्हें मेरे सोल्जरों के हाथों से मरना है कि उन्हें फॉलो करना है। लेकिन यहाँ किनून उनके साथ जाने के लिए मान जाता है और संग मनी मनी ये कहता है कि जिस जगह में बॉस होगा उस जगह में ढेर सारे आए और होंगे और इसका मतलब ये है कि जीतने के चांस और ज्यादा खराब होते जा रहे हैं। और क्या किनून बॉस के साथ कोई डील करने वाला है जिससे हम सब यहाँ से जिंदा बच सके? और किनून मनी मनी ये कहता है कि हमारे पास कोई भी रास्ता नहीं बचा है और हम बस यहाँ एक ही चीज कर सकते हैं। और किनून संग को ये कहता है कि जैसे हमें बॉस मिलेगा हम उसके ऊपर सरप्राइज अटैक कर देंगे और ये अटैक कामयाब होगा या नहीं होगा, लेकिन जो बॉस है वो बैरियर को मेंटेन नहीं कर पाएगा। और जैसे हम आई हॉल को डिस्ट्रॉय करते हैं वैसे तुम केव से बाहर चल जाना और मैंने स्ट्राइक स्क्वाड को कांटेक्ट कर देना। लेकिन यहाँ संग ये कहता है कि बैकअप आने से पहले ही बैटल खत्म हो जाएगा और तुम ये बोल रहे हो कि बॉस को डिफीट करने के लिए सबको अपनी जान को खतरे में डालेंगे। और यहाँ ये किनून ये बताता है कि डंजन को क्लियर करने के लिए बहुत सारे लोगों ने अपने पैसे को इन्वेस्ट किया है। और एक लड़की संग के पास आके उसे कहती है कि ये छोटी सी चीज मेरी विल है और अगर तुम इस जगह से सेफली बाहर निकल गए तो इसे मेरी फैमिली को दे देना। और बाकी मेंबर भी ये कहते हैं कि बस हम अपना काम कर रहे हैं और जैसे हमें ट्रेनिंग मिली थी, लेकिन तुम हम में से एक नहीं हो तो इसलिए यहाँ से प्लीज बाहर निकल जाना। और यहाँ संग ये कहता है कि मैं इसे कुछ टाइम के लिए होल्ड कर रहा हूँ, लेकिन मैं वो नहीं हूँ जो इसे डिलीवर करेगा। और उसके बाद हमें डंजन के बाहर का सीन दिखाया जाता है और इस जगह में चाइन आ जाती है और चाइन इस जगह में संग को ढूंढ रही होती है और चाइन को ये लगता है कि उसने माइनिंग टीम को क्विट कर दिया है। लेकिन इस जगह में माइनिंग टीम का लीडर आके चाइन से ये कहता है कि मिस चाइन आज आपकी छुट्टी है। और यहाँ चाइन भी माइनिंग टीम के लीडर को हेलो कहती है और चाइन ये पूछती है कि sungjinwoo नाम का हंटर आज काम पे नहीं आया है क्या? और माइनिंग टीम का लीडर ये बताता है कि sungjinwoo स्ट्राइक स्क्वाड के साथ डंजन के अंदर चले गया है क्योंकि जो स्ट्राइक स्क्वाड है उन्हें एक पोर्टल चाहिए था। और ये सुन के चाइन बहुत ज्यादा हैरान हो जाती है और चाइन ये कहती है कि वो पोर्टल के रोल को फील कर रहा है और आप मुझे ये बता रहे हैं कि वो अभी डंजन के अंदर है। और चाइन मनी मनी ये कहती है कि एक ई रैंक का हंटर ए रैंक के डंजन के अंदर गया है, वो भी पोर्टल के रोल को फील करने के लिए। और ये करने से पहले वो सोच क्या रहा था। और यहाँ चाइन को ये बात कंफर्म हो जाती है कि उसने संग को बॉस के लेयर के पास देखा था और उसके हाथ में एक वेपन भी था और मुझे ये पता है कि मैंने उस जगह में यही देखा था और उसके साथ कुछ ना कुछ गड़बड़ तो है। और चाइन यहाँ ये कहती है कि ये सब देखने से ऐसा लग रहा है कि मुझे डंजन के अंदर जाना होगा। और माइनिंग टीम का लीडर ये पूछता है कि अंदर कोई एक्सीडेंट हुआ है क्या, लेकिन यहाँ चाइन ये कहती है कि मैं अपने पर्सनल काम से अंदर जा रही हूँ, आपको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। और इस जगह में चाइन अपना वेपन नहीं लेके आई थी और ऐसा इसलिए था क्योंकि उसकी आज छुट्टी थी।
और इसलिए वो माइनिंग टीम से वेपन मांगती है कुछ टाइम के लिए। और माइनिंग टीम का लीडर ये कहता है कि कोई जाके इक्विपमेंट लेके आ जाए और यहाँ चाइन को वेपन की जगह एक कुल्हाड़ी दे दी जाती है। और ये देख के चाइन बहुत ज्यादा खुश नहीं थी। और यहाँ चाइन ये कहती है कि इसके अलावा और कुछ चीज है जैसे कि स्वॉर्ड और स्पेयर। और माइनिंग टीम का लीडर ये कहता है कि हम लोग माइनिंग टीम है और इसलिए हमारे पास बस यही है। और यहाँ चाइन इसे लौटाते हुए ये कहती है कि मैं विदाउट वेपन के ही चली जाती हूँ। और चाइन डंजन के गेट के पास जाके रुक जाती है और यहाँ चाइन कुछ टाइम के लिए रुकी रहती है। और यहाँ माइनिंग टीम का लीडर ये कहता है कि मिस्टर चाइन आप ये श्योर है कि आप बिना वेपन के अंदर जाने वाली हो। और यहाँ चाइन पीछे मुड़ती है और एम्बेरस होते हुए उस कुल्हाड़ी को ले लेती है। और यहाँ माइनिंग टीम का लीडर ये कहता है कि ये अच्छा है खाली हाथ जाने से। और चाइन कहती है कि आपने सही बोला और अब मैं जा रही हूँ। और उसके बाद चाइन अंदर चली जाती है। और उसके बाद हमें डंजन के अंदर का सीन दिखाया जाता है और हमें यहाँ दिखाया जाता है कि ऑर्क के पास आर्मर और वेपन होते हैं और इस जगह में बहुत सारे आय ऑर्क होते हैं। और जो इस डंजन का बॉस है वो किंग की तरह बैठा हुआ होता है। और यहाँ डंजन का बॉस इंसानों को इस जगह में वेलकम करता है। और आज का एपिसोड यहीं पे खत्म होता है। और मुझे पता है कि ये वीडियो बहुत ज्यादा लेट है और मैंने ये डिसाइड किया है कि मैं Solo Leveling एनिमे को कंटिन्यूस नहीं करने वाला हूँ। और आप सब इस फोटो में ये देख सकते हैं कि जो Solo Leveling की वीडियो है वो बहुत ज्यादा अच्छी नहीं जा रही है, लेकिन इसके बाद भी आपको वीडियो चाहिए तो आप सबको वीडियो में हंड्रेड के लाइक तो कंप्लीट करना पड़ेगा, तभी नेक्स्ट वीडियो आएगी। और हम मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में। सायोनारा।